Hello Friends, नमस्कार, गुड इवनिंग। उम्मीद करता हूँ आप लोग अच्छे से होंगे दोस्तों, और आप लोगों ने आज के दिन काफ़ी अच्छा पैसा बनाया होगा, चाहे वो सेल साइड में बनाया हो। आज मार्केट में काफ़ी करेक्शन थी, काफ़ी प्रॉफिट बुकिंग थी, काफ़ी गिरावट थी, तो उसको भी डिस्कस करते हैं। निफ्टी का एक बार चार्ट डिस्कस करेंगे। और आगे बढ़ने से पहले एक बार जो अपने 7600 जो सब्सक्राइबर हैं, 7600 अपने ब्रांड एम्बेसडर हैं, उनका दिल से धन्यवाद दोस्तों। आपका प्यार, आपके लाइक्स, आपके कमेंट्स बहुत ही इंपॉर्टेंट रहते हैं हमारे लिए, हमारे वीडियोस के लिए और हमें डे टू डे अपडेट करने के लिए। तो उसकी मैं हमेशा आपसे रिक्वेस्ट करता रहूँगा कि आप जो कमेंट करते हो उसको रेगुलर में रखिए दोस्तों, लाइक्स कीजिए और दोस्तों के साथ Share कीजिए। आपके कमेंट ही एजुकेट करते हैं मुझे भी कि मैं राइट पाथ पे हूँ या मुझे कुछ अपडेट करने की ज़रूरत है। तो आगे बढ़ते हैं दोस्तों, पहले डिस्कस करते हैं निफ्टी का चार्ट। देखो निफ्टी में इसको थोड़ा सा एनलार्ज कर लेते हैं ताकि एक अच्छा व्यू मिले अपने को। आप देख सकते हो वन टू थ्री फोर फाइव कितनी बार निफ्टी यहाँ से यहीं इस लेवल, ये लेवल बहुत इंपॉर्टेंट लेवल है, ये टूटेगा तो हमको और चीज़ों के बारे में सोचना है, उसके पहले नीचे के डाउन के मामले में अभी नहीं सोचना है। डेली के बाद हम एक बार वीकली कैंडल देख लेते हैं, कितने वीक से आप देखेंगे कि यहीं पे रुक रहा है। देखो यहीं पे, यहीं पे रुकी हुई है ये। तो let's see कि यहाँ से कुछ अपमूव आए, बजट के बाद कुछ ऐसा चीज़ करे गवर्नमेंट की, बजट के बाद कुछ अच्छी रैली आ जाए और निफ्टी यहाँ से 19,000, 20,000 और प्लस चली जाए नेक्स्ट वन ईयर में। इसमें आप ये चीज़ भी यूज कर सकते हो, जैसे आप ये, ये चीज़ फॉर्मेशन भी आप चेक कर सकते हो कि क्या ये फॉर्मेशन बन रही है, क्या ये फॉर्मेशन बन सकती है। देखो यहाँ तक तो हम पहुँच गए हैं, वन टू थ्री फोर और ये फिफ्थ फिफ्थ वेव। अब ये फिफ्थ वेव कब आएगी, कब स्टार्ट होनी है, ये थोड़ा सा समय लगेगा। अठारह दो सौ पचास का लेवल क्रॉस करना बहुत इंपॉर्टेंट है। अठारह दो सौ पचास, अठारह दो सौ पिचहत्तर, ये लेवल क्रॉस करने बहुत इंपॉर्टेंट है निफ्टी के लिए। Let's see कि ये हमको बजट के तुरंत बाद या बजट वाले दिन में ही पता लग जाए कुछ ऐसा, तो इसके लिए वेट करेंगे दोस्तों। बट नेगेटिविटी के लिए, के लिए मैं बोल देता हूँ, नेगेटिविटी इससे नीचे हमको डाउनफॉल आ सकता है नज़र कि ये जो स्टॉप्स हैं, ये जो सपोर्ट लेवल है, इसको ब्रेक करके नीचे जाएगा निफ्टी तो कुछ लगेगा, एल्स अभी वेट करते हैं कुछ अलग से कुछ बने इसके अंदर फॉर्मेशन। Stock की बात करते हैं दोस्तों, मानेकशॉ स्टील, मानेकशॉ लिमिटेड हमने डिस्कस किया था कुछ दिन पहले 82 पे, 82 से ये Stock अभी 101 पॉइंट समथिंग अराउंड 102 चला गया है। तो करीबन 20 रुपये ये Stock आपको दे चुका है। अगर आपने प्रॉफिट बुक नहीं किया है तो टाइम पे प्रॉफिट बुक करते रहिए दोस्तों। अब Stock की बात करते हैं, फ्रेश Stock सोना B L W. सोना बी एल डब्ल्यू में आपको एक ये चार्ट फॉर्मेशन दिख रही है, कैंडल स्टिक्स दिख रही है। वीकली कैंडल हम डिस्कस कर रहे हैं ताकि एक अच्छा चार्ट हमको नजर आए। आरएसआई में भी आप अप मूव देख सकते हो, यहाँ पे डाइवर्जेंस Stock स्टेट है, आरएसआई में डाइवर्जेंस है, तो यहाँ से एक अच्छा अप मूव अपने को मिल सकता है। स्टॉप लॉस देखो, पोजीशनल व्यू है के लिए हम डिस्कस कर रहे हैं, तो स्टॉप लॉस हम 400 का स्टॉप लॉस लगा के इस Stock में आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। Stock अभी 455 पे ट्रेड कर रहा है, 485 और 550 तक के लेवल हैं Short Term व्यू के दोस्तों के लिए जो Short Term व्यू से ट्रेड करते हैं Swing ट्रेडिंग के लिहाज से। और थोड़ा पेशेंस के साथ होल्ड करेंगे तो 600, 700 और 800 के लेवल अपने को ये Stock दिखा सकता है मीडियम टू लॉन्ग टर्म के अंदर। तो एक अच्छी पिक हो सकती है, आप अपने वॉच लिस्ट में डालिए, एनालिसिस कीजिए अपने लेवल पे और एलोकेट कर सकते हो फोर टू फाइव परसेंट अपने पोर्टफोलियो में। मानेकशॉ का एक और stock Manekshaw steel limited. Stock देखो एक ये राउंडिंग बॉटम फॉर्मेशन की तरफ बढ़ रहा है। अगर हम पीछे भी चेक करें इसको तो इसने पीछे भी एक ये बनाया हुआ है राउंडिंग बॉटम, जो एक कप की फॉर्मेशन हम डिस्कस करते हैं ना, कप एंड हैंडल पैटर्न, तो almost cup and handle pattern बनने जा रहा है, अभी बना नहीं है, जा रहा है बनने के लिए। तो Stock अभी ट्रेड कर रहा है फोर्टी नाइन रुपीज़ पे। हमने Stock डिस्कस किया हुआ था उस टाइम पे थर्टी वन रुपीज़ का ये स्टॉप लॉस रखा था, बट अभी स्टॉप लॉस को ना हम चेंज करके लेके जा रहे हैं ये वाली लाइन के नीचे फोर्टी फोर के अराउंड। और Stock अभी 49 पे ट्रेड कर रहा है, हमको चाहिए 55 के ऊपर जाए और 64 के ऊपर जाए। ये पहले दो ये टारगेट यही है, 55 और 64। यहाँ से ऊपर जाता है तो हम इसमें फिर से रिव्यू कर सकते हैं कि इस कप एंड हैंडल पैटर्न को हम इसको वीकली कन्वर्ट करते हैं और ये जो कप एंड हैंडल पैटर्न है फिर इसके हम टारगेट के लिए जा सकते हैं, हंड्रेड रुपीज़ के लिए जा सकते हैं। अभी Stock ट्रेड कर रहा है 49 पे, हालांकि यहाँ से भी Paisa Double प्लस हो सकता है, बट पहले Short Term में हम इसको चेक करेंगे कि ये 45, 54 और 64 जाए, उसके बाद हम इसमें फर्दर इन्वेस्टेड रह सकते हैं या अपना प्रॉफिट भी बुक कर सकते हैं, दोनों ऑप्शन ओपन रहेंगे।
नेक्स्ट होगा दोस्तों I S M T limited. देखो हमने एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ की थी, ये टॉप मीट किया, ये टॉप मीट किया और आगे ये आज का जो क्लोजिंग है इसका ये ट्रेंड लाइन के ऊपर है, बिल्कुल प्योरली Short Term के व्यू से है, छोटा Stock है, सिक्सटी टू रुपीज़ के अराउंड ट्रेड कर रहा है, सिक्सटी सेवन और सेवेंटी फाइव ये हमारे Short Term के टारगेट हैं। ये आपको एक वीक से टेन डेज में भी ये टारगेट मिल सकते हैं अगर सब कुछ पॉजिटिव रहा, R S I positive, volume भी पॉजिटिव है, तो let's see कि stock positive reply positive return अपने को दे दे। फॉर्मेशन काफ़ी अच्छी लग रही है यहाँ पे Stock में, और यहाँ से ऊपर जाता है तो एक नए ऑल टाइम हाई की तरफ भी जाएगा Stock, तो देखने वाली चीज़ यही है। देखो यहाँ से काफ़ी दिनों तक अक्यूमुलेट हो रहा था, रेजिस्टेंस के पास एक्यूमुलेशन हो रही है, तो इसका मतलब समझो कि क्या ऑप्शन है, क्या चांसेस है अपने पास ऊपर जाने के लिए Stock को। प्रॉपर स्टॉप लॉस के साथ ट्रेड करेंगे तो अच्छा पैसा भी बन सकता है। सिर्फ 55 का स्टॉप लॉस रखें और होल्ड करें दोस्तों। जो पहले से इसमें इन्वेस्टेड हैं उनको वो होल्ड कर सकते हैं। नेक्स्ट होगा दोस्तों Goldstone technologies. Weekly candle discuss कर रहे हैं। वीकली कैंडल में सिंपल बिल्कुल छोटा सा छोटा व्यू है, ये एक राउंडिंग बॉटम पैटर्न लग रहा है बनता हुआ। Stock अभी सेवेंटी सिक्स रुपीज़ पे ट्रेड कर रहा है, 85 से 85 और ये बीच में 105 then 120। इन टारगेट के लिए आप इसमें इन्वेस्टेड रह सकते हैं। Stock अच्छा लग रहा है, वॉल्यूम काफ़ी अच्छे नजर आ रहे हैं पिछले तीन वीक से। ये वाला वीक अभी ख़त्म नहीं हुआ है, फ्राइडे का दिन अभी बचा हुआ है ट्रेडिंग के लिए। कल रिपब्लिक डे पे छुट्टी है, तो इसमें भी आप अपना पोजीशन बनाने के लिए प्लान कर सकते हो दोस्तों। Thank you friends, आज के वीडियो में इतना ही था। कुछ चीज़ें हम आपके साथ डे टाइम में डिस्कस करते रहते हैं। देखो आज मार्केट बड़ी नेगेटिव थी, तो हमने आपके साथ जो अपना प्रीमियम ग्रुप है उन लोगों के साथ Share किया था, एस बी आई कार्ड का फ्यूचर शॉर्ट किया था, निफ्टी की पुट साइड में थी। निफ्टी में हालांकि तीन गुना पैसा हुआ है, पर हम तो पहले ही निकल गए थे, करीबन 150-160 के आसपास हम निकल भी गए थे इसमें से, बट निफ्टी गया है ये काफ़ी अच्छा ऊपर। एस बी आई कार्ड हमने डे टाइम में शॉर्ट किया था, तो आप इसमें अगर आप इसमें, इसमें इंटरेस्टेड है इस ग्रुप को ज्वाइन करने में, एक ये एफ एन ओ का ग्रुप है, एक Swing Trading का ग्रुप है, दो अलग सेपरेट ग्रुप है, क्योंकि हम नहीं चाहते मिक्सिंग करना Swing trade को और फ्यूचर एंड ऑप्शंस को, तो बिल्कुल सेपरेट चीज़ें हैं, क्योंकि दोनों का प्रॉफिट और रिस्क और रिवार्ड दोनों का बिल्कुल अलग रहता है। तो उसी के लिहाज से ये चार्ट, ये डिटेल्स भी अलग हैं, कॉल्स ट्रेड आइडियाज़ भी बिल्कुल अलग रहते हैं। तो आप जो लोग इसको रिस्क और रिवार्ड को समझते हैं वो लोग ज्वाइन कर सकते हैं। Thank you friends, आज के वीडियो में इतना ही था। उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों के stocks आइडियाज़ हमने डिस्कस किए, अच्छे लगे होंगे तो लाइक ज़रूर कीजिए। अगर आप वीडियो देख रहे हैं, फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी कीजिए चैनल को sir. Thank you friends, have a wonderful time. जय हिंद, जय भारत। हम फिर मिलेंगे दोस्तों।